नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? Welcome you all once again. जैसा कि आप सभी को पता है बीएससी पार्ट थर्ड के लिए हमने कार्बोहाइड्रेट शुरू किया है, उसमें हम मोनोसेकेराइड्स को पढ़ चुके हैं। मोनोसेकेराइड्स जो है वो ख़त्म हो चुके हैं। जितने अभी इंपॉर्टेंट पार्ट था इस यूनिट का वो अभी ख़त्म हो चुका है, क्योंकि इंपॉर्टेंट पार्ट जो था सारा मोनोसेकेराइड्स में ही था। ये यूनिट बेस्ड बेसिकली किस पे थी? मोनोसेकेराइड्स पे थी। अब जो हम पढ़ेंगे वो ऐसा नहीं कि वो इंपॉर्टेंट नहीं है, वो भी थोड़ा बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन जो मेन पार्ट था वो हम ख़त्म कर चुके हैं। अब तो बस जो आएंगे मोनोसेकेराइड्स, जैसे आपको याद हो हमने जब क्लासिफिकेशन किया था तो मोनोसेकेराइड्स, ओलिगोसेकेराइड्स और पॉलीसेकेराइड्स तीन में बांटे थे ना शर्कराओं को, कार्बोहाइड्रेट्स को। एक थे मोनोसेकेराइड, ओलिगोसेकेराइड्स और एक तो उनसे थे हमारे पॉलीसेकेराइड्स। तो मोनोसेकेराइड्स को हमने पढ़ लिया है, अब नंबर आएगा किसका? ओलिगोसेकेराइड्स का। ठीक है, ओलिगोसेकेराइड्स में हमें बहुत ज़्यादा कुछ पढ़ना नहीं है, कुछ इंपॉर्टेंट शुगर दे रखी है बस उनको पढ़ना है, जैसे कि हमारा Sucrose है, माल्टोज है, इस तरह से हमें कुछ सिंपल सिंपल शुगर पढ़नी है और उनके रिएक्शंस भी नहीं पढ़ने, केवल उनका स्ट्रक्चर और उनके बारे में पढ़ना है कि क्या है। तो वो बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे, दो या तीन लेक्चर्स में वो ख़त्म हो जाएंगे। ठीक है, एक बच्चे ने पूछा था कि उसको ग्लूकोज की हेमी एसिटल यानी कि जो साइक्लिक स्ट्रक्चर है वो समझ में नहीं आई, तो ठीक है दोबारा डिस्कस कर लेते हैं, जिन जिन को नहीं समझ में आई उनको शायद अब समझ में आ जाए। तो क्या होता है हमारा ग्लूकोज, क्या होता है? ये होता है सी एच ओ, यहाँ से लिखूं C double bond O H, और इससे चार हाइड्रोक्सिल ग्रुप जुड़े हुए होते हैं। सबसे नीचे होता है C H two O H, O H H, O H H, H O H, O H H. ये क्या है हमारा भाई? ये हमारा है डी ग्लूकोज। लेकिन ग्लूकोज जो होता है वो कभी भी इस ओपन चेन स्ट्रक्चर में नहीं रहता, यानी कि ये जो ये जो इसकी फॉर्म है, ओपन चेन स्ट्रक्चर है, ये स्टेबल नहीं है, क्योंकि ग्लूकोज इस फॉर्म में नहीं रहता। किस में रहता है ये ग्लूकोज जो है वो साइक्लिक स्ट्रक्चर में रहता है, जिसे हम हेमी एसिटल स्ट्रक्चर भी बोलते हैं। क्यों रहता है भाई? दिख रहा है ना आप लोगों को, ये कौन सा ग्रुप है? एल्डिहाइडिक ग्रुप है। कौन सा है? एल्डिहाइड ग्रुप है। और ये कौन से हैं? ये है हाइड्रोक्सिल ग्रुप। क्या है? हाइड्रोक्सिल ग्रुप है। तो हाइड्रोक्सिल ग्रुप में ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन के पास लोन पेयर होता है। तो हम जानते हैं जैसे हमारे पास ये हो R C double bond O और एच, एल्डिहाइड है। ठीक है, जब हम इसकी रिएक्शन अल्कोहल से कराएंगे आर ओ एच से, किसी अम्ल की उपस्थिति में, किसकी उपस्थिति में? अम्ल की उपस्थिति में, तो ये रिएक्शन कौन सी होती है? इस रिएक्शन को बोला जाता है हेमी एसिटल रिएक्शन। क्या बोला जाता है? Hemi acetal reaction. यहाँ पर क्या होता है कि ऑक्सीजन के पास क्या होते हैं? लोन पेयर, तो ये क्या करेगा? H plus को ले लेता है। ठीक है भाई, ले लिया H plus, फिर क्या बनेगा?
R C double bond O H plus और यहाँ पर क्या है एच, ठीक है। अब हमारे पास क्या है आर ओ एच, ऑक्सीजन पर क्या आ गया, पॉजिटिव चार्ज आ गया। तो पॉजिटिव चार्ज आएगा तो इसे हटाने के लिए इस बॉन्ड को अपनी तरफ खींचेगा। जब इस बॉन्ड को अपनी तरफ खींचेगा तो ये कार्बन कैसा हो जाएगा, पॉजिटिवली चार्ज, डेल्टा पॉजिटिव। तो ये अल्कोहल है, ये लोन पेयर जो है कहाँ अटैक कर देंगे, कार्बन पर। जैसे ही ये बॉन्ड ऊपर जाएगा ये अटैक कर देंगे कार्बन पर। तो क्या बनेगा, तो बनेगा हमारे पास आर सी ओ एच और ये बनेगा आ ओ आर, यहाँ पर एच प्लस और यहाँ पर क्या है हमारे पास, यहाँ पर है हमारे पास एक हाइड्रोजन मौजूद है। यहाँ से H plus जो है वो बाहर निकल जाएगा, ऑक्सीजन पर क्या आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। जैसे ही तीन बॉन्ड बनेंगे तो यहाँ से H plus जो है वो क्या हो जाएगा, H plus जो है बाहर निकल जाएगा। और क्या बनेगा हमारे पास, हमारे पास बनेगा आर सी, एक तो कार्बन से ओ एच ग्रुप जुड़ा हुआ है और एक कार्बन से ओ आर ग्रुप जुड़ा हुआ है और H, और इसी को हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं, हेमी एसिटल। ये क्या कहलाता है हमारा, हेमी एसिटल। तो जिसमें एक हाइड्रोक्सिल कार्बन, जो पहले कौन सा कार्बन था, एल्डिहाइडिक कार्बन था, जो पहले कैसा कार्बन था, एल्डिहाइडिक कार्बन था, अब वो किसमें चेंज हो गया है, अब वो संग एस पी थ्री, ये कार्बन पहले कैसा था, एस पी टू था, अब किसमें चेंज हो गया, एस पी थ्री कार्बन में चेंज हो गया। इस पर एक क्या आ गया है, एक तो आ गया है हाइड्रोक्सिल ग्रुप और एक आ गया है ओ आर ग्रुप। इसी को हम क्या बोलते हैं, हेमी एसिटल। तो इस तरह से रिएक्शन होती है। तो क्या सेम रिएक्शन यहाँ पॉसिबल नहीं है? यहाँ भी तो अल्कोहलिक ग्रुप हैं कितने सारे, एल्डिहाइडिक ग्रुप भी है, तो क्या यहाँ पर नहीं हो सकती है रिएक्शन? हो सकती है भाई, होती है, हो सकती क्या है, होती है। तो सेम रिएक्शन जो मैंने यहाँ दिखाई है वो यहाँ पर भी होती है। कैसे होती है दिखाते हैं भाई। यहाँ पर भी हेमी एसिटल की रिएक्शन होती है और किसका निर्माण होता है, हेमी एसिटल का निर्माण होता है। कैसे होता है देखते हैं भाई, देखते हैं क्या होगा। एल्डिहाइडिक ग्रुप है, ये जो ऑक्सीजन है डेल्टा माइनस होता है, कार्बन जो होता है वो डेल्टा प्लस होता है, ठीक है, डेल्टा प्लस होता है। तो क्या करेगा, हाइड्रोक्सिल ग्रुप के पास जो लोन पेयर है वो अटैक कर सकते हैं इस पर, लेकिन ये वाले अटैक नहीं करेंगे। ये वाले अटैक करेंगे तो साइकिल कितने सदस्य वाली बनेगी, एक दो तीन, तीन सदस्य वाली स-, आ, क्या कहते हैं, रिंग बनेगी, वलय बनेगी, जो कि स्टेबल नहीं होती। बहुत थर्ड ईयर में पहुंच के इतना तो जानते होंगे कि तीन सदस्य वाली वलय स्टेबल नहीं होती, क्योंकि उसके अंदर स्ट्रेन, तनाव बहुत ज़्यादा होता है, एंगल स्ट्रेन, ठीक है। यहाँ से अटैक करेगा तो कितने सदस्य वाली वलय बनेगी, चार सदस्य वाली वलय। और हम जानते हैं जैसे तीन वाली स्टेबल नहीं होती, वैसे चार सदस्यों वाली वलय भी स्टेबल नहीं होती। यहाँ से अटैक करेगा तो बन सकती है, बिल्कुल बन सकती है। कौन सी बनेगी, पांच सदस्य वाली बने बनेगी, लेकिन जो हमारा ग्लूकोज है ना वो पांच सदस्य वाली वलय में स्टेबल नहीं होता है, वो नहीं पाया जाता है पाँच सदस्य वाली वलय में। हालांकि कुछ रिएक्शंस ऐसे हैं जहाँ पर पाया जाता है, लेकिन नॉर्मली ये पाँच सदस्य वाली वलय नहीं बनाता है। तो इसकी सबसे स्टेबल वलय कौन सी होती है? छः सदस्य वाली, यानी कि ये वाला हाइड्रोक्सिल ग्रुप है, ये अटैक करता है कहाँ पर? इस ऑक्सीजन पर जाकर। कैसे? माध्यम क्या होना चाहिए? अम्लीय माध्यम होना चाहिए। तो ये ऑक्सीजन क्या करेगा? हाइड्रोजन को ले लेगा। जैसे ही हाइड्रोजन को लेगा इस पर कैसा चार्ज आ जाएगा? पॉजिटिव, ठीक है। तो क्या होगा, जैसे ही ये बॉन्ड इधर मूव करेगा, जैसे ही ये बॉन्ड इधर मूव करेगा, और अगर एसिडिक कंडीशन ना हो तब भी ये रिएक्शन होती है, ठीक है। जैसा कि मैं बताऊं, क्योंकि नॉर्मली ये एसिडिक कंडीशन में तो नहीं रहेगा, नॉर्मली ग्लूकोज एसिडिक कंडीशन में तो नहीं रहेगा ना, तो ये तो नॉर्मल है, नेचुरली पाया जाता है साइक्लिक स्ट्रक्चर में। तो क्या होता है यहाँ पर वो बता रही हूँ। ये डेल्टा नेगेटिव है, ये डेल्टा पॉजिटिव है, तो ये क्या करेगा? इलेक्ट्रॉनों को अपनी तरफ खींचेगा। जैसे ही ये इलेक्ट्रॉनों को अपनी तरफ खींचेगा तो इस ऑक्सीजन के पास क्या है? लोन पेयर है, ये जाके अटैक कर देंगे इस कार्बन पर, तो ये बॉन्ड कहाँ शिफ्ट हो जाएगा? ऑक्सीजन पर, ठीक है। तो क्या बनेगा ये? ये बनेगा सी ओ माइनस। यहाँ पर क्या बना? ओ माइनस बना। ये एच इधर ले लिया और मैं इसको ऐसे लिख दूँ, बाकी ग्रुप पर तो कोई अटैक नहीं हुआ ना, कोई फर्क नहीं पड़ा, केवल इस ऑक्सीजन ने अटैक किया है। किसने? इस ऑक्सीजन ने अटैक किया है। तो मैं इसको थोड़ा ऊपर लिख दूँ, ये रहा ऑक्सीजन ओ एच, और यहाँ पर किसने अटैक किया है? इसने जाकर इस कार्बन पर अटैक किया है, इसके लोन पेयर ने इस कार्बन पर अटैक किया। अब इसने कितने बॉन्ड बना लिए? तीन बॉन्ड, तो इसको ओ एच प्लस लिख दिया, बाकी एज it is लिख दूँ ओ एच एच, और नीचे क्या है हमारे पास? C H two O H, इधर क्या है? एच है, ठीक है। अब ये ओ माइनस क्या करेगा? इस एच प्लस को ले लेगा, तो ये क्या बना लेगा? ये बना लेगा O H H O H H O H H H और ओ एच, और ये C H two O H, और यहाँ से जो एक हेमी एसिटल कार्बन। अब ये कार्बन कौन सा था? ये वाला जो कार्बन है पहले कौन सा था? एल्डिहाइड वाला। ये जो कार्बन बना नया जिसपे ओ एच ग्रुप आ गया, ये पहले कौन सा था? एल्डिहाइड। लेकिन अब इस पर क्या आ गया है? एक तो ओ एच ग्रुप आ गया है और दूसरा क्या है? ओ आर। दिख रहा है ना, ये ओ है और ये किससे जुड़ा हुआ है? कार्बन से। तो इसका मतलब एक तो ओ एच है और एक ओ आर ग्रुप है। ये क्या बन गया? इसका मतलब ये खुद क्या बन गया? ये बन गया हेमी एसिटल, यानी कि इसको बोलते हैं हम हेमी एसिटल स्ट्रक्चर ग्लूकोज की। तो ये ग्लूकोज जो है वो दो फॉर्म में रहता है, एक अल्फा और एक होती है बीटा। यानी कि ये ओ एच ग्रुप रिंग के अंदर भी हो सकता है। जैसे ही ये एस पी थ्री में जाता है तो कार्बन में क्या होता है? सिंगल बॉन्ड हो जाता है ना, और सिंगल बॉन्ड होगा तो सिंगल बॉन्ड में क्या हो सकती है? रोटेशन अलाउड है, सिंगल बॉन्ड में रोटेशन अलाउड है। तो यहाँ पर दो फॉर्म बनती है, कार्बन रिंग के ऑक्सीजन रिंग के अंदर भी हो सकता है या फिर ऐसा हो सकता है हाइड्रोजन हो और ऑक्सीजन यहाँ हो। तो ये कौन सी स्ट्रक्चर होगी? बीटा स्ट्रक्चर। तो इस तरह से ग्लूकोज की दो एनोमेरिक फॉर्म होती हैं, दो एनोमेरिक फॉर्म होती हैं, एक होती है अल्फा और एक होती है बीटा, ठीक है। मान लो ये बीटा स्ट्रक्चर बनी, अब मैं इसको अच्छे से लिख दूं, ठीक है, अच्छे से बना लूँ इस रिंग को, कितने सदस्य हैं यहाँ पर? एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छह। तो रिंग कौन से कितने सदस्यों वाली बनेगी? <coughs> सॉरी, गला खराब है ना आज मेरा, इसलिए। तो जो रिंग बनेगी वो कितने सदस्यों वाली बनेगी? छह सदस्यों वाली, ठीक है। तो हम बना लेते हैं अच्छे से, <clears throat> छह सदस्यों वाली रिंग बना लेते हैं। ऐसे ही तो बनती है छह सदस्यों वाली रिंग, बस क्या होगा इसमें बीच में ऑक्सीजन होगा, है ना। अब ग्रुप लगा देते हैं इस पर, अब इस पर ग्रुप अटैच कर लेते हैं, ठीक है। तो कैसे अटैच करेंगे? OH कहाँ है? लेफ्ट साइड पे है, और हम जानते हैं राइट वाली चीज़ सॉरी जो लेफ्ट वाली चीज़ है वो ऊपर आएगी और राइट वाली चीज़ क्या होगी? नीचे होगी, ठीक है। जानते हैं हम। बना लो भाई अच्छे से। कैसे बनाओगे? लेफ्ट वाली चीज़ जो होती है ये कौन से हाथ पर आ रही है? लेफ्ट हैंड पर। तो जो लेफ्ट वाली चीज़ होती है वो ऊपर रखते हैं और राइट वाली चीज़ नीचे रखते हैं, यानी कि जो OH ग्रुप होगा वो ऊपर आएगा, हाइड्रोजन होगा वो नीचे आएगा। लेफ्ट वाली चीज़ ऊपर, राइट वाली चीज़ नीचे, तो यहाँ पर कौन आएगा ऊपर? हाइड्रोजन, और OH कहाँ आएगा? नीचे। लेफ्ट वाली चीज़ ऊपर, राइट वाली चीज़ नीचे, तो लेफ्ट वाली चीज़ ऊपर, राइट वाली नीचे, लेफ्ट वाली ऊपर, राइट वाली नीचे, तो लेफ्ट वाली ऊपर, राइट वाली नीचे, ठीक है। और ये जो C H two O H है ये हमेशा कहाँ रहता है? अप रहता है, ठीक है। ये जो C H two O H है ये हमेशा अप रहता है। क्यों अप रहता है ये मैंने बताया था, मैं दोबारा नहीं बताऊंगी। आके पीछे वाला लेक्चर जिसमें ग्लूकोज की चक्रीय संरचना के बारे में बताया गया है वहां जाके रिपीट करो। क्या होता है यहाँ पर? इंटरचेंज होता है, इन्वर्जन होता है, दो बार डबल इन्वर्जन होता है। सी एच टू एच पहले यहाँ जाएगा, हाइड्रोजन इसकी जगह आएगा, पहला इन्वर्जन। फिर दूसरे इन्वर्जन में क्या होगा, हाइड्रोजन रिंग के अंदर जाएगा और रिंग जो होगी वो बाहर आ जाएगी। तो डबल इन्वर्जन होता है। तुम वहाँ देखोगे C H two O H जो है वो कहाँ रहेगा, लेफ्ट साइड में रहेगा, और लेफ्ट वाली चीज़ हमेशा कहाँ रहती है, ऊपर। तो इस तरह से बना ली। अब हम जानते हैं इसमें ये जो स्ट्रक्चर है, छह सदस्य वाली रिंग है, वो कभी भी इस फॉर्म में नहीं रहती। साइक्लोहेक्सेन पढ़ी है ना कभी भी, साइक्लोहेक्सेन जो है वो इस स्ट्रक्चर में, इस फॉर्म में कभी नहीं रहती है ना। या तो वो किस में रहेगी, चेयर में रहेगी। वो हमेशा किस में रहती है, चेयर फॉर्म में रहती है। ये हमेशा कौन सी फॉर्म में रहती है, चेयर फॉर्म। कभी भी हम इस फॉर्म में जब भी रिएक्शन कराते हैं तो इस फॉर्म में नहीं कराते, पहले इसमें चेंज करते हैं। क्यों? क्योंकि साइक्लोहेक्सेन कभी भी इस फॉर्म में नहीं रहती। तो ये भी तो साइक्लोहेक्सेन जैसी रिंग ही है, बस एक कार्बन की जगह कौन आ गया है, ऑक्सीजन। तो इसमें भी कौन सी फॉर्म होगी, चेयर फॉर्म। तो हम इसकी चेयर फॉर्म बना सकते हैं। तो किस तरह से बनाएंगे, इस तरह से हमने इसकी चेयर फॉर्म बना ली। यहाँ पे ऑक्सीजन है, ठीक है। और ये वाला जो कार्बन है, जिस जो पहले एल्डिहाइडिक कार्बन था, अब किस में चेंज हो गया, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, यानी एस पी थ्री कार्बन में चेंज हो गया है। इस कार्बन को हम क्या बोलते हैं, इसी कार्बन को बोलते हैं हम एनोमेरिक कार्बन, या इसी को बोलते हैं हेमी एसिटल कार्बन। ये कार्बन क्या कहलाता है? एनोमेरिक कार्बन कहलाता है या हेमी एसिटल कार्बन, क्योंकि दो एनोमर्स बनते हैं अल्फा और बीटा, इसीलिए इस कार्बन की वजह से ही बनते हैं। दो दो एनोमर बने अल्फा और बीटा, किसकी वजह से? सिर्फ और सिर्फ इसी कार्बन की वजह से। एक में OH ग्रुप रिंग के अंदर होगा, एक में OH ग्रुप रिंग के बाहर होगा, उसी के आधार पर हम क्या बोलते हैं? अल्फा और बीटा। अगर OH बाहर है तो बीटा आइसोमर, अगर OH ग्रुप अंदर है रिंग के तो अल्फा आइसोमर। ठीक है, अब इसको क्या रखना है? चेयर फॉर्म में रखना है। चेयर फॉर्म में हम जानते हैं दो तरह के बॉन्ड होते हैं, एक एक्सियल होता है, एक इक्वेटोरियल। एक एक्सियल होता है, एक इक्वेटोरियल होता है। एक axial equatorial, axial equatorial, axial equatorial. ठीक है, अब हम देख लेते हैं ये वाला OH ग्रुप कहाँ है? ऊपर है ना। यहाँ पर अगर तुमने कभी साइक्लोहेक्सेन पढ़ी हो, थर्ड ईयर में आ गए और अब तुम ये कहोगे कि साइक्लोहेक्सेन नहीं पढ़ी, तो ये सबसे ज़्यादा शर्मिंदगी वाली बात है कि तुमने कभी साइक्लोहेक्सेन नहीं पढ़ी। ठीक है, तो ये वाला जो बॉन्ड है अगर देखें तो ये कार्बन कैसा है, यहाँ पर जो कार्बन है वो कैसा है? डाउन है, नीचे की तरफ है। तो ये वाला जो बॉन्ड है ये डाउन है, ये वाला बॉन्ड क्या है? अप, यानी ये एबव द प्लेन है और ये बिलो द प्लेन है। तो OH कहाँ पर है? अप है, तो यहाँ पर लगा देंगे अप, और हाइड्रोजन कहाँ है? बिलो, लगा दिया बिलो। यहाँ पर देखेंगे हाइड्रोजन कैसा है? अप है, और OH कहाँ है? डाउन। तो ये कार्बन कैसा है? अप कार्बन है, तो ये वाला जो बॉन्ड है वो अप होगा, यानी हाइड्रोजन होगा अप, और OH कहाँ है? डाउन, लगा दिया डाउन। अब देखें तो OH कहाँ है? अप, और हाइड्रोजन कहाँ है? डाउन। तो ये डाउन कार्बन है, ये नीचे वाला कार्बन है, तो इससे ये जो सीधा बॉन्ड जा रहा है ये डाउन होगा और ये अप होगा। तो हाइड्रोजन लगा दिया डाउन, OH लगा दिया अप, क्योंकि OH अप है और हाइड्रोजन डाउन है। तो यहाँ देखें, यहाँ कौन है? हाइड्रोजन अप है और OH क्या है? डाउन, तो लगा दिया। ये ऊपर वाला कार्बन है तो ये वाला बॉन्ड जो होगा अप होगा, तो ये hydrogen up, OH down. CH2OH का है? अप है, और हाइड्रोजन कहाँ है? डाउन, तो ये वाला कार्बन डाउन है तो हाइड्रोजन क्या होगा? डाउन, और यहाँ पर CH2OH क्या होगा? अप। तो यही तो स्ट्रक्चर थी साइक्लिक स्ट्रक्चर, इसमें क्या समझ में नहीं आ रहा था भाई तुम लोगों को। ठीक है, इस तरह से अल्फा और बीटा। अगर OH ग्रुप को मैं यहाँ लगा दिया, ये जो कार्बन है ये कार्बन नंबर वन है, ये वाला कार्बन है कार्बन नंबर वन, और इसी कार्बन को हम क्या कहेंगे? ये है हमारा एनोमेरिक कार्बन। ये क्या है हमारा? एरोमेरिक कार्बन है। तो इस कार्बन पर अगर OH ग्रुप अप है तो ये कौन सी फॉर्म है? बीटा। कौन सी रिंग है ये? बीटा। और जो छह सदस्य वाली रिंग होती है उसको पायरान बोलते हैं। जो छह सदस्य वाली रिंग होती है उसको क्या बोलते हैं? पायरा। तो पायरानोज स्ट्रक्चर है ये। ग्लूकोज का कौन सा स्ट्रक्चर है ये? ग्लूकोज की छह सदस्य वाली वाले है जिसको हम बोलते हैं बीटा पायरानोज स्ट्रक्चर। ठीक है, अगर ये OH ग्रुप इक्वेटोरियल है, अप है, तो ये कौन से फॉर्म है? Beta form. अगर मैं OH ग्रुप को कहाँ लगा दूं? एक्सियल लगा दूं, यानी हाइड्रोजन की जगह लगा दूं, हाइड्रोजन को OH की जगह कर दूं, तो OH ग्रुप कहाँ हो जाएगा? डाउन। तो वो कौन सा एनोमर हो जाएगा? अल्फा एनोमर। तो ये है हमारा बीटा एनोमर। और अगर OH ग्रुप को मैं यहाँ लगा दूंगी, यानी कि अगर मैं ऐसा कर दूं, OH यहाँ लगा दूं, हाइड्रोजन यहाँ लगा दूं, तो ये कौन सा हो जाएगा? अल्फा पायरानोज स्ट्रक्चर। इस तरह से ग्लूकोज की दो फॉर्म होती हैं, अल्फा और बीटा। I think अब समझ में आ गई होगी कि हम कैसे बनाएंगे, और नहीं समझ में आई तो जरा ये लेक्चर को बार बार रिवाइंड करके देखो भाई।
अब मैं सामने आके तो समझा नहीं सकती कि तुम्हारे दिमाग में क्या कंफ्यूजन चल रहा है। हालांकि ये तो सबसे इजी स्ट्रक्चर है, बच्चे यूं ही बना लेते हैं ग्लूकोज की, 12th वाले बच्चे बना लेते हैं ग्लूकोज की साइक्लिक स्ट्रक्चर, हेमी एसिटल स्ट्रक्चर, ठीक है। अब हम जो पढ़ने वाले हैं मोनोसैकेराइड्स खत्म हो गए, अब हम क्या शुरू करने वाले हैं, अब हम शुरू करने वाले हैं ओलिगोसैकेराइड्स। ओलिगोसैकेराइड्स क्या होते हैं भाई? ओलिगोसैकेराइड्स पहले ही बता चुकी हूँ कि जिनके जल अपघटन पर, ये ऐसी शर्कराएं होती हैं जिनके जल अपघटन पर हमको क्या प्राप्त होते हैं, मोनोसैकेराइड प्राप्त होते हैं, तो उनको हम क्या कहते हैं, ओलिगोसैकेराइड कहते हैं। तो हम यहाँ देख सकते हैं जिनके जल अपघटन पर मोनोसैकेराइड्स प्राप्त होते हैं उन्हें क्या कहते हैं, उन्हें ओलिगोसैकेराइड्स कहते हैं। अब ये जो मोनोसैकेराइड हमको प्राप्त होते हैं इन्हीं के आधार पर इनको कई सारे पार्ट्स में बांटा गया है, है ना। ये भी कई तरह के होते हैं। कैसे होते हैं ये, कितने प्रकार के होते हैं, ये विभिन्न प्रकार के होते हैं। ये विभिन्न प्रकार के होते हैं। किस आधार पर बांटा गया है इनको? मोनोसैकेराइड यूनिट के आधार पर। किसके आधार पर? मोनोसैकेराइड यूनिट के आधार पर। किस आधार पर बांटा गया है इनको? मोनोसैकेराइड यूनिट के आधार पर। ये विभिन्न प्रकार के होते हैं। मतलब अगर हमने जल अपघटन किया, हमको दो मोनोसैकेराइड प्राप्त हुए तो उनको कहेंगे हम डाइसैकेराइड। अगर हमको तीन मोनोसैकेराइड प्राप्त हुए तो ट्राइसैकेराइड। फॉर एग्जाम्पल क्या है, जैसे कि डाइसैकेराइड्स, ट्राइसैकेराइड्स, तीन होंगे तो सो चार होंगे तो टेट्रासैकेराइड्स। ठीक है, यहाँ से कितने मोनोसैकेराइड प्राप्त होंगे, तो दो मोनोसैकेराइड यूनिट प्राप्त होंगी, तो उनको क्या कहेंगे, डाइसैकेराइड। यानी कि जब हम इसका जल अपघटन करेंगे, जल अपघटन करेंगे, हाइड्रो एच टू के साथ रिएक्शन करेंगे तो दो मोनोसैकेराइड प्राप्त होंगे। जब इसका जल अपघटन करेंगे तो तीन मोनोसैकेराइड प्राप्त होंगे। जब इसका जल अपघटन करेंगे तो चार मोनोसैकेराइड प्राप्त होंगे। यानी कि मोनोसैकेराइड यूनिट के आधार पर इनको किसमें बांटा गया है, di, tri, tetra, penta, hexa, इसमें बांटा गया है। ठीक है, आ, आठ कार्बन तक बांटा गया है इनको। कितने, आठ या नौ कार्बन तक बांटा गया है इनको। ठीक है, तो क्या होता है, हमें कौन से पढ़ने हैं, हमें पढ़ने हैं यहाँ पर डाइसैकेराइड्स। आपको सारे नहीं पढ़ने हैं, डाई ट्राई टेट्रा सब नहीं पढ़ने हैं, केवल कौन से पढ़ने हैं आपको, डाइसैकेराइड्स पढ़ने हैं। ठीक है, तो हमको केवल क्या पढ़नी है, हमको पढ़नी है डाइसैकेराइड्स।
हमको केवल डाइसैकेराइड्स पढ़ना है। डाइसैकेराइड्स तो यानी कि डाइसैकेराइड्स क्या होते हैं कि जिन जो शर्करा जल अपघटित होकर कितने मोनोसैकेराइड दे, दो। अभी मैंने बताया दो मोनोसैकेराइड यूनिट दे, तो यहाँ पर लिख सकते हैं जो शर्करा जल अपघटित होकर दो मोनोसैकेराइड, दो मोनोसैकेराइड देती है, जल अपघटित होकर दो मोनोसैकेराइड देती है, उसे हम क्या कहते हैं, उसे कहते हैं डाइसैकेराइड। ठीक है, डाइसैकेराइड कहते हैं। अब जल अपघटन हुआ, ठीक है, दो मोनोसैकेराइड मिले। अब ये मोनोसैकेराइड सेम हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते, यानी कि दोनों केस हैं, दो अलग-अलग मोनोसैकेराइड भी प्राप्त हो सकते हैं और दो सेम मोनोसैकेराइड भी प्राप्त हो सकते हैं। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि प्राप्त होने वाले मोनोसैकेराइड, प्राप्त होने वाले मोनोसैकेराइड समान भी हो सकते हैं और नहीं भी, तो समान हो सकते हैं या समान नहीं हो सकते। ठीक है, दोनों केस हो सकते हैं। जो प्राप्त होंगे मोनोसैकेराइड वो सेम भी प्राप्त हो सकते हैं और डिफरेंट भी प्राप्त हो सकते हैं। तो दोनों तरह के मोनोसैकेराइड प्राप्त होते हैं, सेम भी प्राप्त हो जाते हैं और कभी-कभी हमको डिफरेंट भी प्राप्त हो जाता है। ये डिपेंड करता है कि हमने कौन सा डाइसैकेराइड लिया है, ये डिपेंड करता है कि हमने कौन सा डाइसैकेराइड लिया है, क्योंकि डाइसैकेराइड्स में भी कई सारे क्लासिफिकेशन, मतलब कई सारे एग्जाम्पल्स हैं। ठीक है, तो किसमें किससे बना है, क्या वो एक ही तरह की यूनिट से बना है या वो एक से ज़्यादा तरह की यूनिट से बना है, तो जल अपघटन पर उतने ही यूनिट हमको प्राप्त होते हैं। ठीक है, तो दोनों सेम भी हो सकते हैं और दोनों डिफरेंट भी हो सकते हैं। कौन कौन से डाइसैकेराइड्स हैं, एग्जाम्पल्स क्या हैं भाई, कौन कौन से हैं, तो ये जो हमारा Sucrose है, कभी नाम सुना हो, Sucrose, लैक्टोज, माल्टोज, ईटीसी, ये सभी क्या हैं, डाइसैकेराइड्स हैं। Sucrose, लैक्टोज, माल्टोज, ये सभी क्या हैं, डाइसैकेराइड्स हैं, यानी इनका जल अपघटन करेंगे तो हमको कितने प्राप्त होते हैं, तो हमको दो मोनोसैकेराइड प्राप्त होंगे जो सेम भी हो सकते हैं और डिफरेंट भी हो सकते हैं। जल्दी से नोट कीजिए। तो हम डाइसैकेराइड्स में जो सबसे पहले पढ़ेंगे वो है हमारा Sucrose, यानी कि जो अब हम शुरू करने वाले हैं वो है Sucrose. Sucrose को पढ़ेंगे हम, क्या है Sucrose, कैसा होता है Sucrose, क्या बोलते हैं इसे, ये सब पढ़ने वाले हैं। तो जल्दी से नोट कीजिए, मैं इसको मिटा के पूरा बोर्ड चाहिए मुझे। तो मिटा दूं। तो हम क्या पढ़ने वाले हैं? हम पढ़ने वाले हैं sucrose, S U C R O S E, sucrose. इसके बिना तो हमारा दिन ही शुरू नहीं होता, sucrose के बिना। क्या है sucrose? चीनी, जो आप घरों में चीनी खाते हो, यानी चीनी चाय में जो चाय में डाल के जो चीनी पीते हो ना, वही वो sucrose है। ठीक है, तो sucrose का जो एक और नाम से हम बोलें तो केन शुगर भी बोलते हैं, या केवल शुगर जो हम घरों में यूज़ करते हैं वो क्या है? Sucrose ही तो है वो। ठीक है, तो sucrose तो हम बहुत डेली में यूज़ करते हैं भाई, तो इम्पोर्टेंट तो है ही sucrose. Sucrose ही नहीं होगा तो फिर हम चाय किसकी बनाएंगे, क्या पिएंगे? तो इसे क्या कहते हैं? इसे इसे एक और नाम से जानते हैं, इसे केन शुगर या सिंपल शक्कर भी कहते हैं। केन शुगर का मतलब, केन माने गन्ना, केन क्या होता है? केन होता है गन्ना। क्या होता है केन? गन्ना। तो इसलिए गन्ने से प्राप्त होती है। चीनी किससे बनती है? गन्ने के रस से ही तो बनती है भाई, तो गन्ने से प्राप्त होती है, इसलिए इसको केन शुगर या शक्कर यानी कि शुगर सिंपल जो हम यूज़ करते हैं घरों में, शुगर भी कहते हैं। ठीक है, इसका मतलब ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है। कहाँ से प्राप्त होती है? गन्ने के रस से। ठीक है, कहाँ से प्राप्त होती है? यह गन्ने से प्राप्त होती है। सोर्स क्या है इसके? गन्ना है। सोर्स गन्ना है। क्या करते हैं गन्ने से कैसे प्राप्त होती है? गन्ने के रस से, गन्ने का जो रस होता है उससे sucrose के क्रिस्टलों को अलग किया जाता है। तो गन्ने के रस से sucrose के क्रिस्टल अलग किए जाते हैं। ठीक है, किससे प्राप्त होती है? गन्ने के रस से। तो गन्ने का सोर्स है गन्ना, गन्ने का जो रस है उसमें से हम sucrose को, उसको क्रिस्टलीकृत करते हैं, तो वहाँ से sucrose के जो क्रिस्टल हैं उनको क्या किया जाता है? प्राप्त किया जाता है। पहले गन्ने के रस को क्या किया जाता है? गाढ़ा किया जाता है, फिर वहाँ से sucrose के क्रिस्टल प्राप्त किए जाते हैं, यानी इसको क्रिस्टलीय रूप में प्राप्त करते हैं।
और कभी सुना हो, गन्ना बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, गन्ने के रस से क्या होता है, उससे हम चीनी प्राप्त करते हैं, और चीनी के बाद जो बच जाता है द्रव, यानी गाढ़ा गाढ़ा सा जो द्रव बच जाता है सांद्र, उसी को क्या कहते हैं हम, शीरा। शीरा कभी नाम सुना, मोलेसिस बोलते हैं, उसमें बहुत यूज़ होता है, हमारे घर तो बहुत यूज़ होता है, क्योंकि हमारे तो काम जो है उसमें यूज़ आता है सीरा, इसके बिना तो हमारे यहाँ ढलाई भी नहीं होगी, ठीक है। तो सीरा, तो इसका जो बचा हुआ अवशेष रह जाता है, यानी क्रिस्टल पृथक कर लेते हैं हम Sucrose के, उसके बाद जो बचा हुआ रह जाता है उसको क्या बोलते हैं, सीरा कहते हैं, जिसका खुद का भी अपना एक महत्व है। सीरा भी बहुत इंपॉर्टेंट है। सीरा क्या किस में यूज़ होता है, सीरे से सक, आ, वो शराब बनाई जाती है। क्या बनाई जाती है, शराब बनाई जाती है। कई सारे उद्योग ऐसे हैं जिसमें सीरे का यूज़ होता है, जैसे कि हमारे घर पे जो उद्योग है उसमें सीरे का यूज़ होता है। तो यानी कि इस, इसका जो बचा हुआ पदार्थ है यानी सीरा है वो भी इम्पोर्टेंट होता है। तो हम यहाँ कह सकते हैं Sucrose के पृथक्करण के बाद बचे हुए गाढ़े द्रव, गाढ़े द्रव को क्या कहते हैं, गाढ़े द्रव को सीरा, क्या कहते हैं, शीरा, मोलासेस कहते हैं, ठीक है, जिसका अपना ही एक अलग यूज़ है, अपना ही एक अलग महत्व है, ठीक है। बहुत यूज़ होता है भाई शराब बनाने में, तो कुछ ज़्यादा ही यूज़ होता है। अगर हम Sucrose की प्रॉपर्टीज़ देखें, गुण देखें, Sucrose में क्या-क्या गुण होते हैं, प्रॉपर्टीज़, तो पहला तो क्या है, यह एक कैसा है, क्रिस्टलीय पदार्थ है। कैसा पदार्थ है, क्रिस्टलीय, क्रिस्टलीय पदार्थ है, और वो भी कैसे रंग का होता है, वाइट कलर का। यहाँ पर ऐसे लिखो पूरा, यह एक श्वेत वाइट कलर का क्रिस्टलीय पदार्थ है, श्वेत है, ठीक है। दूसरा इसका गलनांक देखें, भौतिक गुण में क्या क्या आते हैं इसके, ये इसके क्या है, भौतिक गुण है। तो भौतिक गुण में क्या आते हैं, कलर कैसा है, गलनांक देखें तो इसका गलनांक कितना होता है, बहुत हाई होता है भाई इसका गलनांक कितना, 180 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। इसका गलनांक 180 डिग्री सेंटीग्रेड होता है, ठीक है। तीसरा देखिए इसकी विलेयता, किसमें घुलता है किसमें नहीं घुलता। हम तो जानते हैं चीनी जल में बहुत जल्दी घुल जाती है, है ना। तो जल में कैसा होगा, जल में विलेय तथा एल्कोहल व ईथर में कैसा होता है, एल्कोहल व ईथर में कैसा होता है, अविलय होता है।
ये जल में तो बहुत जल्दी घुल जाता है, लेकिन ईथर और अल्कोहल में नहीं घुलता आसानी से। ये कैसा होता है? अविलेय होता है। ठीक है, आगे देखें, जब हम इसे बहुत ज़्यादा गर्म करते हैं, अगर आपने देखा हो, आपने देखा हो चीनी को बहुत ज़्यादा गर्म करोगे तो वो क्या बनाती है, पिघल जाती है और फिर क्या ब्राउन कलर का, भूरे रंग का कुछ बना लेती है ना, उसे क्या बोलते हैं, कैलोमल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कैलोमल बोलते हैं, या उसको बोलते हैं भूरी चीनी। क्या बोलते हैं? भूरी चीनी, हिंदी में बोलते हैं भूरी चीनी या भुनी हुई शक्कर बोलते हैं इसको। इसका गलनांक कितना है? 180। जब हम इसे 180 से ऊपर गर्म करते हैं, यानी इसको गलनांक से अधिक गर्म करने पर क्या बनता है? भूरे रंग का क्या बनता है? कैलोमल बनता है, जिसे क्या बोलते हैं हम? कैलोमल। तो भूरे रंग का पदार्थ प्राप्त होता है, जिसे क्या कहते हैं हम? जिसे कैलोमल या भुनी हुई शक्कर कहते हैं। देखा है ना, बच्चे बनाते थे टॉफ़ी, टॉफ़ी बोलते हैं, टॉफ़ी बन गई, टॉफ़ी बन गई, वो कैलोमल होता है या भुनी हुई शर्करा। ठीक है, अगर इसका एक सबसे इम्पोर्टेंट गुण देखा जाए, अगर इसका सबसे इम्पोर्टेंट गुण देखा जाए तो ये क्या होता है? ये सबसे इम्पोर्टेंट गुण है इसका। ठीक है, यह ठोस अवस्था में, यानी कि जब ये सॉलिड होता है, ठोस अवस्था में कैसा होता है? डेक्स्ट्रो रोटेटरी होता है। डेक्स्ट्रो रोटेटरी तो जानते होंगे, क्या बोलते हैं इसको? दक्षिणावर्ती। कैसा होता है? दक्षिणावर्ती या कह लो दक्षिण ध्रुवण घूर्णक होता है, हिंदी में बोलते हैं दक्षिण ध्रुवण घूर्णक, है ना। ऑप्टिकली एक्टिव होता है और क्या करता है, जैसे इस पर पीपीएल पेल प्रो, प्लेन पोलराइज्ड लाइट डालते हैं तो उसको क्या कर देता है, डेक्स्ट्रो रोटेटरी, यानी क्लॉकवाइज घुमा देता है, उसको घड़ी की दिशा में घुमा देता है। इसलिए इसको क्या बोलते हैं, ये ठोस अवस्था में कैसा होता है, डेक्स्ट्रो रोटेटरी। यानी कि अगर मैं इसमें ठोस अवस्था में पीपीएल डालूंगी तो ये कहाँ घुमा देगा, क्लॉकवाइज घुमा देगा पीपीएल को, है ना। परंतु, परंतु विलयन अवस्था में, विलयन अवस्था में जब इसका सॉल्यूशन लेते हैं तो विलयन अवस्था में ये कैसा होता है, विलयन अवस्था में ये होता है लीवो रोटेटरी।
यानी कि वाम ध्रुवण घूर्णक, यानी कि सॉलिड, अगर सॉलिड स्टेट में है, सॉलिड अवस्था में है तो क्लॉकवाइज घुमाएगा पीपीएल को, लेकिन अगर इसको हम सॉल्यूशन अवस्था में लें, सॉल्यूशन बना कर लें, तो पीपीएल को किधर घुमाएगा? एंटी क्लॉकवाइज, लीवो रोटेटरी हो जाता है, एंटी क्लॉकवाइज होता है। और इसीलिए, इसीलिए इसे क्या कहते हैं? इन्वर्ट शुगर भी कहते हैं, इन्वर्ट शर्करा कहते हैं। इन्वर्ट शर्करा, इन्वर्ट का मतलब क्या होता है? उलट जाना। इन्वर्ट का मतलब क्या है? उलट जाना। तो इसको इन्वर्ट शर्करा क्यों कहते हैं? क्योंकि सॉलिड स्टेट में ये डेक्स्ट्रो रोटेटरी होता है और लिक्विड स्टेट में ये कैसा होता है? लीवो रोटेटरी, वाम घूर्णक होता है। इसीलिए इसको हम एक और नाम से भी जानते हैं जिसे बोलते हैं हम इन्वर्ट शुगर। ठीक है, तो ये तो है इसके भौतिक गुण। ठीक है, अच्छा सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ तो बताना ही भूल गई, Sucrose का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या होता है? C twelve H twenty two O eleven, C twelve H twenty two O eleven, ये क्या है इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है। ठीक है, तो आगे देखते हैं। ठीक है, इसकी रिएक्शन देखते हैं क्या करते हैं। हमने बोला ना Sucrose का जल अपघटन होगा तो क्या होगा? मोनोसैकेराइड। तो करके देख लेते हैं। तो अगला जो गुण है, छठवां पॉइंट या इसके बारे में जो लिखेंगे वो लिखेंगे कि इसका अम्ल की उपस्थिति में जल अपघटन, क्या करेंगे इसका जल अपघटन करेंगे, हमको क्या प्राप्त होंगे? हमको प्राप्त होंगे मोनोसैकेराइड। तो किसकी उपस्थिति में? अम्ल की उपस्थिति में जब हम इसका जल अपघटन करते हैं, ठीक है, तो क्या प्राप्त होता है हमको? जल अपघटन पर, जल अपघटन पर क्या प्राप्त होता है? डी प्लस ग्लूकोज तथा डी माइनस फ्रक्टोज का इक्विमोलर। कैसा? इक्विमोलर। इक्विमोलर मतलब 50% ग्लूकोज 50% फ्रक्टोज, तो हिंदी में बोलते हैं सममोलर, इक्विमोलर मिक्सचर प्राप्त होता है।
इक्विमोलर मिक्सचर यानी कि सममोलर मिश्रण, यानी कि 50% ग्लूकोज 50% फ्रक्टोज। तो क्या है हमारा Sucrose, क्या होता है? C twelve H twenty two O eleven. ये क्या है हमारा? ये है हमारा Sucrose है, ठीक है। जब हम इसका जल अपघटन कराएंगे यानी कि इसकी रिएक्शन कराएंगे वाटर के साथ, किसकी उपस्थिति में? अम्ल की उपस्थिति में, जो कि हम लेते हैं डाइल्यूट एच सी एल, ठीक है। तो जब हम अम्ल की उपस्थिति में इसका अपघटन कराएंगे तो हमें क्या प्राप्त होगा? C six H twelve O six plus C six H twelve O six. एक तो होगा जिसमें डी ग्लूकोज, डी ग्लूकोज वो भी कैसा? प्लस, ठीक है। और एक होगा डी फ्रक्टोज और वो भी कैसा? माइनस। एक होगा डी फ्रक्टोज वो भी कैसा? माइनस। और एक होगा डी ग्लूकोज वो कैसा होगा? प्लस होगा। ये प्लस और माइनस क्या है भाई? ये प्लस और माइनस क्या है, क्यों है ये प्लस और माइनस? अरे तो आपको ये तो पता होगा ना प्लस और माइनस कब लगाते हैं। कभी स्टीरियोकेमिस्ट्री पढ़ी हो तो जो ये क्या होते हैं, ऑप्टिकली एक्टिव होते हैं। ग्लूकोज पढ़ाना, ग्लूकोज के अंदर कितने सारे एसिमेट्रिक सेंटर हैं, तो ग्लूकोज क्या होता है? ऑप्टिकली एक्टिव होता है, ध्रुवण घूर्णक होता है। तो जितने भी ध्रुवण घूर्णक मॉलिक्यूल होते हैं, यौगिक होते हैं, वो क्या करते हैं, जैसे ही उन पर पीपीएल डाली जाती है, या तो उसको क्लॉकवाइज घुमा देते हैं या एंटी क्लॉकवाइज घुमा देते हैं। तो इसका मतलब हमको जो ग्लूकोज प्राप्त होगा वो कैसा है, पॉजिटिव लगा हुआ है यहाँ पर, यानी कि ये जो ग्लूकोज मिलेगा ये कैसा मिलेगा, डेक्स्ट्रो रोटेटरी। प्लस का मतलब क्या है यहाँ पर, प्लस का मतलब है डेक्स्ट्रो रोटेटरी, यानी कि ये पीपीएल को कैसे घुमा देगा, पीपीएल को क्लॉकवाइज घुमा देगा। डेक्स्ट्रो रोटेटरी का मतलब पीपीएल, प्लेन पोलराइज लाइट को क्लॉकवाइज घुमा देगा। और जो फ्रक्टोज मिलता है वो कैसा है, वो है लीवो रोटेटरी। लीवो रोटेटरी का मतलब पीपीएल को कैसे घुमा देगा, एंटी क्लॉकवाइज घुमा देगा, ठीक है। तो एक मिलता है हमको डेक्स्ट्रो रोटेटरी ग्लूकोज और दूसरा मिलता है डेक्स्ट्रो रोटेटरी फ्रक्टोज, यानी कि दोनों मोनोसेकेराइड्स अलग-अलग प्राप्त होते हैं। एक है ग्लूकोज, एक है फ्रक्टोज, एक है एल्डोज शर्करा और एक है कीटोज शर्करा। तो जैसा कि मैंने बोला था, सेम भी मिल सकते हैं और अलग-अलग भी मिल सकते हैं। तो ये जो हमारा डी ग्लूकोज है ये क्या करता है, पीपीएल को क्लॉकवाइज घुमा देता है, है ना। कितना, कितने एंगल से घुमाएगा क्लॉकवाइज, तो इसका जो घूर्णन एंगल है यानी पीपीएल को जो घुमा देगा क्लॉकवाइज कितना, प्लस फिफ्टी टू डिग्री, कितना है? Plus fifty two degree, fifty two degree घुमा देगा क्लॉकवाइज, ठीक है। प्लस फिफ्टी टू डिग्री का मतलब क्या है? पीपीएल को घुमा देगा कितना? प्लस फिफ्टी टू डिग्री। और ये कितना घुमाएगा? ये है माइनस, तो इसका घूर्णन कोण जो होता है वो ज़्यादा होता है, इसका घूर्णन कोण ज़्यादा होता है, कितना होता है? Minus ninety two point six degree, यानी कि ये पीपीएल को कितना घुमा देगा? Minus ninety two point six degree, और ये पीपीएल को कितना घुमा देगा? Plus fifty two degree. तो अभी मैंने बोला कि ये जो ठोस अवस्था में होता है तो डेक्स्ट्रो रोटेटरी होता है, और जब लिक्विड स्टेट में होता है तो क्या होता है? लीवो रोटेटरी होता है। क्यों? यहाँ से पता चल जाएगा। Sucrose का हमें अब जल अपघटन कराना है तो विलयन अवस्था में लेना पड़ेगा ना, क्या करेंगे? विलयन अवस्था में लेंगे। और विलयन अवस्था में देखें तो एक क्या बनता है? फ्रक्टोज बनता है, एक बनता है ग्लूकोज। ग्लूकोज का एंगल है 52 डिग्री, फ्रक्टोज का एंगल है 92.6 डिग्री। किसका एंगल ज़्यादा है? फ्रक्टोज का एंगल ज़्यादा है, जो कि कैसा है? नेगेटिव है। नेगेटिव का मतलब एंटी क्लॉकवाइज, 92.6 डिग्री घुमाएगा वो भी क्या? एंटी क्लॉकवाइज। इसीलिए विलयन अवस्था में फ्रक्टोज का घूर्णन कोण ज़्यादा है, तो यानी कि यहाँ पर डोमिनेट कौन करेगा? यहाँ पर किसका प्रभाव ज़्यादा होगा? Minus ninety two point six degree का। इसीलिए जो हमारा Sucrose है वो विलयन अवस्था में लीवो रोटेटरी होता है, है ना, तो लीवो रोटेटरी होता है, इसीलिए उसको क्या कहते हैं हम? इन्वर्ट शुगर कहते हैं। और लीवो रोटेटरी क्यों है? क्योंकि ग्लूको जो फ्रक्टोज है उसका नेगेटिव में एंगल ज़्यादा है, जो कि क्या कर देता है? डोमिनेट कर देता है, है ना। तो अगर हम ओवरऑल बोलें, ओवरऑल बोलें तो एक तो है डेक्स्ट्रो रोटेटरी, एक है लीवो रोटेटरी, लेकिन किसका मात्रा ज़्यादा है, किसका रोटेशनल एंगल ज़्यादा है? फ्रक्टोज का रोटेशनल एंगल ज़्यादा है। तो हम कहेंगे कि Sucrose जो है विलयन अवस्था में है, और विलयन अवस्था में ये दो फॉर्म में रहता है, ग्लूकोज और फ्रक्टोज, जिसमें से फ्रक्टोज वाली फॉर्म क्या करती है? डोमिनेट करती है। क्यों करती है डोमिनेट? क्योंकि इसका जो रोटेशनल एंगल है वो ज़्यादा है, नेगेटिव में ज़्यादा है। तो ओवरऑल जो हमें विलयन दिखता है, यानी ओवरऑल Sucrose का जो विलयन होगा, यानी कुल मिलाकर जो Sucrose का सब मोलर मिश्रण होगा या मोलर सब मोलर मिश्रण को हम क्या कहेंगे? ऐसे लिखूं, कुल मिलाकर सम मोलर मिश्रण कैसा होता है? लीवो रोटेटरी होता है। कैसा होता है? लीवो रोटेटरी। क्यों? क्योंकि वो डोमिनेट कर जाता है। कौन? लीवो रोटेटरी होता है। लीवो रोटेटरी यहाँ लिख देती हूँ, होता है। यानी कि ये जो मिक्सचर मिल रहा है इसमें भले ही दो तरह के एंगल हैं, एक डेक्स्ट्रो रोटेटरी और एक लीवो रोटेटरी, लेकिन ओवरऑल देखा जाए, कुल मिलाकर देखा जाए तो ये ओवरऑल कैसा होगा? लीवो रोटेटरी होगा, क्योंकि ये डोमिनेट कर रहा है, जो नेगेटिव वाला जो एंगल है वो ज़्यादा है, यानी कि ये ज़्यादा डोमिनेट कर रहा है, तो ओवरऑल हम उसको क्या कह देते हैं? ये लीवो रोटेटरी होता है। इसीलिए मैंने कहा Sucrose का जलीय विलयन में क्या होता है? लीवो रोटेटरी। और इसीलिए इसको क्या कहते हैं हम? इन्वर्ट शुगर। ये मैं पहले ही बता चुकी हूँ, इसको क्या कहते हैं हम? इन्वर्ट शुगर कहते हैं।
इन्वर्ट शुगर, इन्वर्ट शुगर को हिंदी में बोलते हैं प्रतीप शर्करा। जो भी लिखना चाहे लिख लीजिए, इन्वर्ट शुगर लिखना चाहे तो इन्वर्ट शुगर या प्रतीप शर्करा। ठीक है, ठोस में कैसा था, जब ये ठोस था तो डेक्स्ट्रोरोटेटरी और लिक्विड है तो लीवोरोटेटरी, इसलिए इसको इन्वर्जन शुगर प्रतीप शर्करा कहते हैं। ठीक है, और जानकारी लेते हैं Sucrose के बारे में। ये जो Sucrose है, ये जो Sucrose है ये कैसी शर्करा होती है? Sucrose अन अपचायक शर्करा होती है। अनअपचायक, अनअपचायक का मतलब जो फेलिंग सॉल्यूशन टॉलेंस रिएजेंट जो हम लेंगे उसका रिडक्शन ना करे, उसका अपचयन ना करे। जैसे ग्लूकोज में देखा था, फ्रक्टोज में देखा था, जब ग्लूकोज और फ्रक्टोज मुक्त अवस्था में होते हैं यानी अलग अलग होते हैं, ग्लूकोज का देखा था वो क्या कर देता है, फेलिंग सॉल्यूशन और टॉलेंस रिएजेंट को अपचयन कर देता है, अपचयन कर देता है, उसका खुद का ऑक्सीकरण कर देता है और उसका अपचयन कर देता है, है ना। फ्रक्टोज भी दोनों का अपचयन कर देता है और खुद का ऑक्सीकरण कर देता है। लेकिन Sucrose की बात करें तो Sucrose में ग्लूकोज और फ्रक्टोज का मिक्सचर है, है ना। Sucrose क्या है, ग्लूकोज और फ्रक्टोज का सब मिक्सचर है, लेकिन ये क्या है, अनअपचायक है। इसका मतलब ये क्या है, अनअपचायक शर्करा होती है, यानी कि ये फेलिंग विलयन का अपचयन नहीं करता है। इसके अलावा ग्लूकोज की जो बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है ओसाजोन, ओसाजोन का निर्माण, ये Sucrose के साथ देखी जाए तो ओसाजोन का निर्माण भी नहीं होता है, तो यह ओसाजोन का निर्माण नहीं करता है। ठीक है, यह ओसाजोन नहीं बनाता है तो इसका मतलब हाइड्रोक्सिल अमीन भी नहीं बनाएगा, क्योंकि पहले तो क्या बनता है, हाइड्रोक्सिल अमीन ही तो बनता है। तो इसका मतलब यह NH2OH के साथ यानी हाइड्रोक्सिल अमीन के साथ, हाइड्रोक्सिल अमीन के साथ अभिक्रिया नहीं करता है, है ना। यानी कि ये फेलिंग सॉल्यूशन को रिड्यूस नहीं कर रहा है, ये ओसाजोन का निर्माण नहीं कर रहा है, ये हाइड्रोक्सिल अमीन के साथ भी रिएक्शन नहीं कर रहा है। इसका मतलब, इसका मतलब Sucrose की स्ट्रक्चर ये क्या बता रही है, Sucrose की ये जो सारी रिएक्शन है किसके बारे में बता रही है, Sucrose की संरचना के बारे में बता रही है, उसकी स्ट्रक्चर के बारे में बता रही है। तो यहाँ पर अगर इन सब रिएक्शंस को देखा जाए तो पता चलता है कि जो Sucrose का एल्डिहाइडिक कार्बन है, ये सारी रिएक्शन किसकी वजह से हो रही थी, ग्लूकोज के अंदर क्या होता है, C H O group, aldehydic group ketone के अंदर क्या होता है, C double bond O R और इधर भी कार्बन और कार्बन। तो फ्रक्टोज के अंदर कीटो ग्रुप है और ग्लूकोज के अंदर एल्डिहाइडिक ग्रुप है। और अगर ये सारी रिएक्शन नहीं हो रही, इसका मतलब सीधा सीधा मतलब है कि जो Sucrose है, Sucrose के अंदर जो ग्लूकोज और फ्रक्टोज मौजूद हैं, दो मोनोमर मौजूद हैं, वो इस तरीके से मौजूद हैं, यानी कि उनकी स्ट्रक्चर ऐसी है कि ना तो ग्लूकोज के अंदर उसका एल्डिहाइडिक ग्रुप उपस्थित है, ना ही फ्रक्टोज के अंदर उसका कीटोनिक ग्रुप उपस्थित है। अगर उपस्थित होता तो ये सारी रिएक्शन देता, लेकिन ये सारी रिएक्शन नहीं दे रहा है। इसका मतलब Sucrose के अंदर उसकी जो स्ट्रक्चर है वो ऐसी है कि ना तो उसमें एल्डिहाइडिक ग्रुप है, ना ही उसमें कीटोनिक ग्रुप है, है ना। तो यहाँ से इसके स्ट्रक्चर के बारे में पता चलता है कि ऐसी स्ट्रक्चर होगी कि जहाँ पर इसका जो कार्बन है, एनोमेरिक कार्बन है, जो रिएक्ट करना चाहिए वो मुक्त नहीं होगा, यानी मुक्त नहीं होगा यानी आपस में क्या होगा, जुड़ा हुआ होगा। Sucrose और फ्रक्टोज का जो कार्बन है जिस पर रिएक्शन होनी है वो आपस में जुड़ा हुआ होगा, मुक्त नहीं होगा, और मुक्त नहीं होगा तो रिएक्शन नहीं होगी। इसका मतलब यहाँ से हमें पता चलता है, और ये जो एक्सपेरिमेंट्स हैं या जिस स्ट्रक्चर की हम बात कर रहे हैं उसकी पुष्टि भी हो चुकी है, एक्सपेरिमेंट से पता चल चुकी है। तो अब जो हम बच्चे देखेंगे Sucrose के बारे में, वो देखेंगे Sucrose की स्ट्रक्चर कैसी होती है। देखते हैं भाई। तो यहाँ पर हम Sucrose की संरचना बनाएंगे। अब हम जो देखने वाले हैं वो है Sucrose की हावर्थ, Sucrose का हावर्थ प्रोजेक्शन सूत्र देखेंगे, प्रक्षेपण सूत्र या संरचना। यानी कि Sucrose, जैसे हमने ग्लूकोज का हावर्थ स्ट्रक्चर बनाई थी ना, ग्लूकोज की हावर्थ स्ट्रक्चर कौन सी थी, उसकी जो साइक्लिक संरचना बनाई थी, छह सदस्य वाली जो वलय बनाई थी वो, है ना। इसका मतलब Sucrose के अंदर एक तो ग्लूकोज, इतना तो हमें पता चल गया, दो मोनोमर प्राप्त हुए, एक ग्लूकोज प्राप्त हुआ और एक Sucrose. तो इसका मतलब उसके अंदर एक तो ग्लूकोज है और एक Sucrose है, और दोनों में ही ना तो एल्डिहाइडिक ग्रुप, ना तो ग्लूकोज के अंदर एल्डिहाइडिक ग्रुप उपस्थित है, ना ही फ्रक्टोज के अंदर कीटोनिक ग्रुप उपस्थित है। ऐसा कब हो सकता है, ऐसा कब हो सकता है बताओ? जब अभी अभी इस लेक्चर के शुरू होने से पहले भी, Sucrose के शुरू होने से पहले भी मैं पढ़ा रही थी कि जब ग्लूकोज ओपन चेन में था तब तो उसके अंदर एल्डिहाइडिक ग्रुप उपस्थित था, लेकिन अगर वो क्लोज चेन में चला जाए, हेमी एसिटल स्ट्रक्चर बना ले, तो जो उसका एल्डिहाइडिक ग्रुप है वो नहीं रह पाता है ना। फिर वो किस में चेंज हो जाता है, एनोमेरिक कार्बन, यानी कि जो सी डबल वन ओ था वो किस में चेंज हो जाता है, ओ एच ग्रुप में चेंज हो जाता है और एक ओ आर ग्रुप बन जाता है, यानी हेमी एसिटल बन जाता है। तो कहने का मतलब है कि Sucrose के अंदर जो ग्लूकोज उपस्थित है वो ओपन चेन में तो नहीं है, कौन सी चेन में है, क्लोज चेन में है। तो बना लेते हैं भाई क्लोज चेन।
ये बना ली वही ग्लूकोज की क्लोज चेन, यही तो होती है ग्लूकोज की क्लोज चेन, अभी अभी जस्ट बताई थी पीछे। अब सवाल उठता है कौन सी वाली, कौन सी वाली का मतलब ये तो दो तरह की बताई थी ना, एक बताई थी अल्फा और एक बताई थी बीटा। तो ये कौन सा फॉर्म है, अल्फा फॉर्म है या बीटा फॉर्म है? तो ये जो ग्लूकोज मौजूद होता है इसमें अल्फा डी ग्लूकोज होता है। कौन सा होता है? अल्फा डी प्लस ग्लूकोज होता है। कौन सा ग्लूकोज होगा? अल्फा डी। अल्फा डी होगा, इसका मतलब, इसका मतलब अल्फा, अगर अल्फा उपस्थित है इसके अंदर, ग्लूकोज कौन सा है? अल्फा ग्लूकोज है, तो बना लो। अल्फा ग्लूकोज क्या होता है? ये वाला होता है। यहाँ पर तो रहेगा C H two O H, अभी अभी बनाया था हमने जस्ट, ठीक है, सी एच टू ओ एच रहेगा। बाकी और क्या रहेंगे? बाकी जो हाइड्रोक्सिल ग्रुप रहेंगे उसमें ओ एच नीचे रहेगा, सी एच ऊपर रहेगा, फिर यहाँ पर एच ऊपर रहेगा, ओ एच नीचे रहेगा, फिर यहाँ पर ओ एच ऊपर रहेगा और एच क्या रहेगा हमारा, नीचे रहेगा, ओ एच नीचे, एच ऊपर, और ये सी एच टू एच और एच। ये कौन सी फॉर्म है ग्लूकोज की? अल्फा फॉर्म है। कौन सी है ग्लूकोज की? अल्फा फॉर्म है, ठीक है। ये कौन सा है? अल्फा डी ग्लूकोज। लेकिन ये तो तब है जब उसका हम जल अपघटन कर दिया, लेकिन जब जल अपघटन नहीं हुआ है, इसका मतलब इसके अंदर ये जो कार्बन नंबर वन है, इसी को तो मैंने नाम दिया था, क्या दिया था? एनोमेरिक कार्बन। और जब तक ये ओ OH की फॉर्म है, मुक्त अवस्था में है, तब तक यहाँ पर रिएक्शन हो सकता है। कराई थी ना तुम लोगों को ग्लूकोज की रिएक्शन, कौन कौन सी? एस्टर निर्माण, ठीक है, ग्लाइकोसाइड बनाना और ईथर बनाना, वो सारी क्या हो रही थी? ग्लाइकोसाइड्स है, ईथर बन रहे थे, वो कहाँ पर रिएक्ट करते थे? सबसे पहले एनोमेरिक कार्बन पर। ये एनोमेरिक कार्बन तभी रिएक्ट कर सकता है जब ये मुक्त हो, ओ OH अवस्था में हो, लेकिन अगर ये मुक्त अवस्था में नहीं है तो रिएक्ट नहीं करेगा। और जैसा कि हमने अभी पिछले रिएक्शन देखे, वो रिएक्शन दे ही नहीं दे रहा है ये, इसका मतलब ये ओ एच फॉर्म में तो नहीं है, ये ऑक्सीजन जो है ये मुक्त नहीं है। मुक्त नहीं है तो क्या होगा? ये जुड़ा हुआ होगा किसके साथ? फ्रक्टोज के साथ। तो मैं इसकी स्ट्रक्चर बनाऊं तो ऐसी होती है, यानी कि ये ऑक्सीजन मुक्त नहीं है, जुड़ा हुआ है, किसके साथ जुड़ा हुआ है? फ्रक्टोज के साथ जुड़ा हुआ है। तो मैं फ्रक्टोज का का बना लूँ, फ्रक्टोज की संरचना बनाई थी जो हमने साइक्लिक, उसमें तुम लोगों ने देखा था कि फ्रक्टोज कैसा होता है, पांच सदस्य वाली वलय होती है फ्रक्टोज की। कौन सी होती है फ्रक्टोज की? पांच सदस्य वाली वलय होती है, ठीक है। यहां से बनाऊं थोड़ा अच्छे से, पांच सदस्यों वाली वलय होती है। अरे क्या बना रही हूं मैं, इस तरह से पाँच सदस्य वाली वलय होगी। अभी देखते हैं हम, अभी हम ऑक्सीजन को ऐसे रखते हैं, पाँच सदस्य वाली वलय होगी। कहाँ से आई पाँच सदस्य वाली वलय, मैं बना चुकी हूँ, आप लेक्चर जाकर देखें जहाँ पर मैंने ग्लूकोज की स्ट्रक्चर के बारे में डिस्कस किया था, वहाँ पर फ्रक्टोज की स्ट्रक्चर के बारे में बताया था और बताया था कि ग्लूकोज तो सिक्स मेंबर्ड फॉर्म में रहता है और फ्रक्टोज जो होता है वो पाँच सदस्य वाली वलय बनाता है। क्यों? क्योंकि इसमें जो कीटोनिक ग्रुप होता है वो सबसे पहले वाले कार्बन पर नहीं होता, कौन से पर होता है? दूसरे कार्बन पर होता है। कौन से कार्बन पर होता है? दूसरे कार्बन पर होता है। यानी कि ये कैसा होगा? ये ऐसा होगा, यहाँ पर H होगा, ये होगा सी टू एच फाइव, ठीक है, यहाँ पर H होगा, नीचे होगा C two H five O H, C two H five O H, क्योंकि इसका जो ऊपर वाला कार्बन है वो भी C two H five O H होता है और नीचे वाला कार्बन है वो भी C two H five O H होता है। इसके लिए आप पिछला लेक्चर देखें तो आपको समझ में आएगी ये कैसे बन रही है, ठीक है। फिर ये ओ एच एच, यहाँ पर एच ओ एच और यहाँ पर C two H five O H ऊपर होता है और ये जो कार्बन है ये जुड़ा हुआ होता है किससे? ऑक्सीजन से। यानी कि इसका हाइड्रोजन और इसका हाइड्रोजन अलग होता है और ये दोनों किससे जुड़े हुए होते हैं? ऑक्सीजन से जुड़े हुए होते हैं। यानी कि यहाँ पर जो हमने ग्लूकोज लिया है वो कौन सी फॉर्म में होता है? ग्लूकोज की कौन सी फॉर्म होती है? अल्फा। और ये जो फ्रक्टोज है ये कौन सी फॉर्म है? ये कौन सी फॉर्म है फ्रक्टोज? ये है बीटा। कौन सी फॉर्म है? बीटा रूप। तो ग्लूकोज का कौन सा रूप है? अल्फा रूप। और फ्रक्टोज का कौन सा है? बीटा रूप, ठीक है। तो बीटा रूप उपस्थित होता है। तो ये है ग्लूकोज Sucrose की हावा, ठीक है। हमें कैसे पता ये अल्फा है और ये बीटा है? ये हम तो अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अल्फा अल्फा लिंकेज हो सकती है, ये अल्फा बीटा भी हो सकती है, या बीटा बीटा भी हो सकती है, या फिर ये बीटा और अल्फा भी हो सकती है। तो ये किससे पता चला होगा? रिएक्शन से पता चला होगा, हमने रिएक्शंस करके देखे होंगे इसके। तो इसका जो हमने जल अपघटन कराया माल्टोज से, माल्टोज शुगर से, तो माल्टोज से इसका जल अपघटन हो जाता है, जो कि किसके लिए विशिष्ट है? अल्फा और बीटा लिंकेज के लिए, ठीक है। तो इसका मतलब इससे हमें पता चलता है कि ग्लूकोज की जो अल्फा फॉर्म है इसके अंदर और फ्रक्टोज की कौन सी फॉर्म है? बीटा फॉर्म है। <clears throat> और ये जो लिंकेज होती है, यानी जिस लिंकेज से ये जुड़े हुए हैं, लिंकेज का मतलब दो मॉलिक्यूल्स का जुड़ना, लिंकेज को क्या बोलते हैं? दो मॉलिक्यूल्स का जुड़ना। तो ये जो लिंकेज है इसी को हम बोलते हैं ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड या ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज। तो ये जो बॉन्ड बना है इन दोनों के बीच में, ये जो बॉन्ड बना है जिसमें हमारा जो एनोमेरिक कार्बन का जो ग्रुप था, फंक्शनल ग्रुप था, क्रियात्मक समूह था, वो मुक्त था, लेकिन यहाँ पर जब इन दोनों ने बॉन्ड बना लिया, लिंकेज बना ली, तो अब ये समूह मुक्त नहीं है, इसलिए वो सभी रिएक्शन जो हमने पिछले अभी लिखी थी वो ये नहीं दे पाता, क्योंकि इसके अंदर ये जो मेन फंक्शनल ग्रुप है जिस पर रिएक्शन होना था, कार्बन नंबर वन पर जो ग्रुप था वो मुक्त है ही नहीं, और जब ग्रुप मुक्त नहीं होगा तो उस पर रिएक्शन नहीं होगी, इसीलिए ये कैसी शर्करा होती है? अनअपचायक शर्करा होती है, ठीक है। और ये जो लिंकेज होती है, ये जो बॉन्ड होता है, इसको क्या बोलते हैं? ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Glycosidic bond. तो अगर हम इसका नामकरण करें तो कैसे करेंगे? यहाँ पर ग्लूकोज है, कौन सा है? अल्फा डी ग्लूकोज है। डी ग्लूकोज लिया था, वो भी कौन सी फॉर्म में? अल्फा, वो भी कैसा? प्लस। क्या लिया था? ग्लूकोज, तो ग्लूको ये कौन सी संरचना में? साइक्लिक संरचना में। और साइक्लिक संरचना में छह सदस्य वाली वलय को क्या बोलते हैं? पायरान। तो पायरानोसिल, यहाँ पर क्या लिखेंगे? पायरानोज नहीं लिखेंगे। पहले हम क्या लिखते थे? पायरानोज। ओज कब लगाते थे? ओज लगाते थे जब हमारी जो शर्करा है वो अपचायक होती थी, तब ओज लगाते थे। लेकिन हम यहाँ पर तो हम जानते हैं ये अपचायक शर्करा है ही नहीं, क्योंकि ये ग्रुप मुक्त है ही नहीं, इसलिए ओज का प्रयोग हम नहीं करेंगे। तो हम यहाँ क्या लिखेंगे? अल्फा डी प्लस ग्लूकोपायरानोसिल और बीटा डी माइनस क्या है? फ्रक्टोज है। तो फ्रक फ्रक्टो कौन सी वाली रिंग है फ्रक्टोज की? पांच सदस्य वाली रिंग। पांच सदस्य वाली रिंग को क्या बोलते हैं? फ्यूरान। क्या बोलते हैं? फ्यूरान। तो इसकी जो स्ट्रक्चर है वो है फ्यूरानोसाइड। साइड क्यों? क्योंकि इसका जो कार्बन है वो मुक्त नहीं है, मुक्त नहीं है, ये अपचायक शर्करा नहीं है। और जो अपचायक शर्करा नहीं होती उनके बीच में हम क्या लगाते हैं? आइड लगाते हैं। तो यहाँ पर ओसिल क्यों लगाया? क्योंकि यहाँ पर ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज हो रही है। क्या हो रही है यहाँ पर? अल्फा और बीटा के बीच में ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज हो रही है, इसकी वजह से हमने यहाँ पर क्या लगाया हुआ है? ओसिल लगाया हुआ है। ये बता रहा है यानी ग्लूकोज की अल्फा डी ग्लूकोज की पायरानोसिल स्ट्रक्चर फ्रक्टोज की बीटा फ्यूरानोज के साथ ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज बना रही है, इसलिए इसका जो नाम है वो ये होता है और इसका ये हावर्थ प्रोजेक्शन फॉर्मूला होता है। इस तरीके से हमारा जो फ्रक्टोज है वो मौजूद होता है, ठीक है। इसी को हम साइक्लिक स्ट्रक्चर में भी बना सकते हैं, इसी को हम साइक्लिक स्ट्रक्चर में भी बना सकते हैं। इसका नाम नोट कर लिया, मैं मिटा दूं तो नीचे ही बना दूंगी मैं साइक्लिक स्ट्रक्चर को दिखाई दे रही हो तो, ठीक है। कैसे बनाएंगे साइक्लिक स्ट्रक्चर? भाई हम जानते हैं ये तो सिक्स मेंबर रिंग है, और सिक्स मेंबर रिंग तो कौन सी फॉर्म में रहती है? चेयर फॉर्म में रहती है। सिक्स मेंबर रिंग कौन सी फॉर्म में रहती है? ये रहती है चेयर फॉर्म में, है ना। और कौन सी फॉर्म में? अल्फा फॉर्म में। अल्फा फॉर्म में ऑक्सीजन कहाँ होता है? नीचे होता है, है ना। अल्फा फॉर्म में अभी अभी जस्ट बताई थी, अब ये मत कहना कि कैसे बना दी है, अभी अभी लेक्चर शुरू होने से पहले भी बताई थी। बाकी एज it is रखेंगे एच और ओ एच, एच और ओ एच। तो अल्फा फॉर्म में ओ एच कहाँ होता है? डाउन साइड होता है, लेकिन यहाँ पर ओ एच नहीं होगा, ये किससे जुड़ा हुआ होगा? फाइव सदस्य वाली वलय से, तो जोड़ दो इसे।
यहाँ पर ये जुड़ा हुआ है इससे, तो इसको जोड़ दिया यहाँ पर। यहाँ पर क्या था, C H two O H. अब इसको ऐसा क्यों बनाया है, पाँच सदस्य वाली रिंग थोड़ी रहती है चेयर फॉर्म में, कौन सी रहती है, सिक्स सदस्य वाली रिंग रहती है ना, फाइव सदस्य वाली रिंग तो ऐसे ही स्टेबल है, ठीक है। तो ये बना दिया हमने, बाकी के इस पे ग्रुप जोड़ दो। ये क्या था, एच और ये था O H, sorry O H और ये था नीचे एच, ये एच और ये ओ एच, और यहाँ पर था एच और ये है C H two O H, ठीक है। तो हम इसको ऐसे भी बना सकते हैं, चेयर फॉर्म में भी दिखा सकते हैं। तो ये थी Sucrose की हावर्थ स्ट्रक्चर, ठीक है। तो अगले लेक्चर में हम देखेंगे माल्टोज, माल्टोज के बारे में पढ़ेंगे क्या है, इनके हमें रिएक्शंस नहीं देखने हैं, केवल इनकी स्ट्रक्चर्स पढ़नी है डाइसैकेराइड्स में। तो हमने Sucrose की पढ़ ली, Sucrose के बारे में पढ़ लिया कैसा होता है। अब हम अगले लेक्चर में देखेंगे माल्टोज। Thank you.